आखिर एलबर्ट आइंस्टाइन के दिमाग में ऐसा क्या था? शारुक खान को दुबबई के किसी भी होटल में रहना खाना फ्री क्यों है? यहां के लोग लगाते थे सोने की जीब भाई वीडियो को स्किप करने का सोचना भी मत आगे बहुत मज़ा आने वाला है बुर्ज खिलिबा में 163 फ्लोर है पर 125 फ्लोर तक क्यों जाने दिया जाता है? बुर्ज खिलिबा में जाने के लिए दो परगार की टिक्ट होती है पहली नौन प्राइमरी आवर्स जिसमें सुबह के नो बजे से लेकर शाम के 6 बजे तक बुर्ज खिलिबा के अंदर भूम सकते है इस टिक्ट का प्राइज 3,000 रुपे होता है जिसमें 125 फ्लोर तक जा सकते है दूसरी प्राइमरी आवर्स जिसमें शाम के 6 बजे से लेकर 8 बजे तक बुज घिलिपा के अंदर घूम सकते हैं इस टिकट का प्राइज 5,000 रुपे होता है बुज घिलिपा के जो सबसे उपर के फ्लोर्स है उनमें VIP लोगों को जाने दिया जाता है दुनिया का सबसे महगे आम का नाम मिया जाकी है जो जापान में उगए जाता है इस आम का बजन 350 ग्राम होता है इस आम का कलर रूपी होता है जिसे करण इसे एग ओफ दसन भी कह जाता है इस आम में 15% सुगर होती है यह आँखों की रोजनी को बढ़ाने में मदद करता है इस आम की कीमत 2,70,000 रूपे है एक ऐसी बिल्डिंग जिसके अंदर से हाइवे निकलता है जापान के ओसागा में गेट टावर नाम की एक बिल्डिंग है जिसके अंदर से हाइवे निकलता है इस हाइवे में गाडियों के चलने की आवाज भी सुनाई नहीं जेती दोस्तों क्या आपका पता है दुबबई के पास इतना सारा सोना कहां से आता है यहां सोना ग्राम के हिसाब से नहीं किलो के हिसाब से बिखता है दुबबई साउथ अफरीका से कच्छा सोना बहुत बड़ी मातरा में इंपोर्ट करता है इस सोने की जिवेलेरी मनाई जाती है और इसे बेचने के लिए मार्किट में भेज जे जाता है इस तरह दुबबई 200 टन सोने का व्यापार करता है पूरी दुनिया में जितना सोना बिखता है उसमें से 39% दुबबई का होता है चिप्स के अंदर 70% हवा क्यों भरी जाती है चिप्स के अंदर Nitrogen GAS भरी जाती है जिसके करण चिप्स काफी समय तक खराब नहीं होते इस GAS के करण चिप्स एक दुसरे टकरागा टूटते नहीं और यहागा है गैस चिप्स को सीलन से भी बचाती है इसले चिप्स के अंदर नाइट्रोजन गैस बरी जाती है क्या आपको पता है दुनिया के सबसे खतरनाक साप कौन सा है हमारी प्रिशीवर आज से 6 क्रोड साल पहले टाइटैनल गोया नाम का एक साप हुआ करता था जिसकी लंबाई 40 फूट से ज़्यादा और इसकी चोड़ाई 4 फूट होती थी यह साप इतना खतरनाक था कि टी रेक्स जैसे जालवर को जगड़ कर उसकी हड़ियों को चूरा बना देता था अलबर्ट आइंस्टैन के दिमाग में ऐसा क्या था जिसके कांड़ वो इतने जीनियस थे अलबर्ट आइंस्टैन जब मरने वाले थे तब उन्होंने कहा था कि मेरे स्रीर के ऊपर कोई भी एक्समेरिमेट नहीं करना डॉक्टर ठोम्स हार्वी ने आइंस्टैन का दिमाग चौरी कर दिया था अलबर्ट के दिमाग का वजन 1230 ग्राम था डॉक्टर हार्वी ने अलबर्ट के दिमाग के दोसर चाले टुकटे करकर उन पर रिसर्च की और बाद में हार्वी को बाचला की एलबर्ट के दिमाग में बहुत ज़रा सैल्स थे जिसके कारण वो किसी बड़ी कलिगलेशन को चुटकियों में कर देते थे एजीप्ट में एक सोने के जीव वाली ममी मिली थी एजीप्ट में पुराने राजा और बड़े गराने के लोग अपनी जीव पर सोने की पर्त चड़ाते थे यह सोने की जीव इसलिए चड़ाई जाती थी कि मलने के बाद भी इंसान बोल सके शारुक खान का दुबबई के किसी भी होटल में रहना खाना फ्री क्यों है झाल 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 झाल